आज मैं आप लोगों को असेस्मेंट स्की बतानी लगी हो क्लास 10th के स्टुडेंट्स की पंजाब बोर की यह असेस्मेंट स्कीम है और यह 10th क्लास के 8 स्टुडेंट्स के लिए सबसे पहले आप अपने MCQs देख लेए और कांसे चेप्टर में से स्क्रें पूचे जा सकते हैं आपको सामें स्क्रीन पर स्क्रह हो रहा है चैप्टर नबर सेवन में से आपको व्यवंइंस कि पोछेएगे चैप्टर इट में से भी 3 mcqs Chapter 9 में से भी आपको 4 MCQs पूछे जाएंगे इसी तरह Chapter 10 है इसमें से भी आपको 4 MCQs पूछेंगे और Last Chapter आपका जो Chapter 11 है वहाँ से आपको Just 1 MCQ आएगा Next portion आपका Subjective portion होता है उसमें Short Questions और Long Questions होते हैं Short Questions में भी आपके 3 आगे Further Questions होते हैं और उनके Parts होते हैं Question No.2, Question 3 and Question 4 सबसे वेरे Question No.2 पे आएं इसमें आप लोगोंने कोई से 6 Parts attempt करने होते हैं जबके आपके पास यहाँ पे 9 Parts given होते हैं Six जो Short Questions हैं आपके वो Chapter No.7 में से आएंगे बाकि जो आप लोगों के 3 Short Questions रह गए हैं Question No.2 के वो आपको Chapter No.8 के First Half पे से पूछे जाएंगे First Half यहाँ पे क्या है? जो Chapter No.8 है उसे आपने डिवाइड करना है Portion दो Equal Portions में फिर उसका जो First वाला Portion होगा Half का उसमें से आपको यह वाले तीन Question पूछे जाएंगे Next है आपका Question No.3 Question No.3 है इसमें से आप लोगों को जो 3 Short Questions है पूछेंगे वो Chapter 8 के Second Half में से है ठीक है? जैसे मैंने अभी बताया कि आप लोगोंने दो Equal Parts में उस Chapter को डिवाइड करना है First Half में जो 3 Questions पूछेंगे वो Question No.2 के लिए होंगे Second Half में जो 3 Questions पूछेंगे वो आपके Question No.3 के लिए होंगे Next आपका जो Chapter No.9 है उसमें से आपको जो Short Questions पूछेंगे वो 6 है Next Question, Question No.4 Question No.4 में आपके पास जो Chapter No.10 है उसमें से टोटल आपको 6 Questions पूछेंगे और Chapter No.11 में से टोटल जो Short Questions है वो 3 पूछेंगे इस तरह आप लोगों का short portion complete हो गया Next आज आए अपने long portion की तरफ Long portion में आप लोगों का जो question number 5 का A part है और B part है ये दोनों part आप लोगों को chapter number 7 में से आएंगे जो question number 6 है उसका A और B part ये भी आपको दोनो chapter 8 से आप पुछे जाएंगे Next question है question number 7 का A और B part ये आपको chapter number 9 में से दोनों parts आएंगे लेकिन last question जो question number 8 है उसका A part आपको chapter number 10 में से और B part आप लोगों को chapter number 11 में से आएगा और long questions में से आप लोगों को इसे तीन करने होते हैं एक क्या आप लोगों को choice होती है इस तरह आप लोगों की जो assessment scheme है यह हो गई है complete I hope आप लोगों को इस पूरी scheme की समझा गई होगे कि इस scheme के according आपको किस तरह का paper पूछा जा सकता है Next मैं आपको इंचाला इसका जो आप लोगों का guest paper है वो provide करूँगी I hope आपको वो paper भी बहुत easily समझा जाएगा और आप लोगों का majority portion उसमें से पूछा जाएगा Thank you so much